दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों हम CDP बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिसकी नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। जैसे आप वीडियो को शेयर करें, जो भी CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। तो क्वेश्चन देखेंगे आज का। फर्स्ट क्वेश्चन है, बाल्यावस्था को प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण की अवस्था किसने कहा है? ए है जरसील्ड, बी है फ्रोवेल, सी है स्टेनहॉल, डी है किलपैट्रिक। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बाल्यावस्था को प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण की अवस्था किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है? इस प्रकार से क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं बाल्यावस्था को प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण की जो अवस्था का है वह है किलपैट्रिक जी ने कहा है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल विकास की संपूर्ण अवधि में मानसिक विकास की गति सर्वाधिक तीव्र किस अवस्था में होती है? ए है शैशवाकाल, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन पूछा जा, जा रहा है कि बाल विकास की संपूर्ण अवधि में मानसिक विकास की गति सर्वाधिक तीव्र अवस्था होती है, यह क्वेश्चन पूछा जा, जा रहा है। तो जिसकी हम बात करते हैं यहाँ पे बाल विकास की संपूर्ण अवधि में जो मानसिक विकास की तीव्र या गति सर्वाधिक तीव्र होती है वह अवस्था होती है जो कि हमारी ए शैशवाकाल अवस्था होती है। बच्चा इसमें काफी जल्दी चीजें सीखता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं? ए है तीन अवस्थाएं, बी है चार अवस्थाएं, सी है पांच अवस्थाएं, डी है छह अवस्थाएं। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि यहाँ पे पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक संज्ञानात्मक बाल विकास की कितनी अवस्थाएं मानी गई हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करती हैं पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की अवस्था जो मानी गई है वो चार अवस्थाएं मानी गई है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। और क्वेश्चन देखेंगे, लॉरेंस कोलबर्ग विकास के क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं। ए है संज्ञानात्मक, बी है शारीरिक, डी है नैतिक, माफ कीजिए सी है नैतिक, डी है गामक। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि लॉरेंस कोलबर्ग विकास के किस क्षेत्र में माने जाती है, शोध के किस क्षेत्र में के लिए जाने जाती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि आप बात करती है लॉरेंस कोलबर्ग ने जो विकास का सिद्धांत दिए हैं या विकास के जो क्षेत्र में शोध किए हैं वो नैतिक चरण के सिद्धांत में किए हैं। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, मनोवैज्ञानिक एनएफ के अनुसार व्यक्ति के संपूर्ण मानसिक विकास का कितना भाग तीन वर्ष तक की आयु में हो जाता है? ए है वन अपॉइंट फोर भाग, बी है वन अपॉइंट थर्ड भाग, सी है वन अपॉइंट टू भाग, डी है थ्री अपॉइंट फोर भाग। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मनोवैज्ञानिक गुड एनएफ के द्वारा या के अनुसार व्यक्ति के संपूर्ण मानसिक विकास का कितना या तीन भाग, कितना तीन भाग या तीन वर्ष की आयु में हो जाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करती हैं गुड एनएफ के अनुसार जो व्यक्ति के संपूर्ण मानसिक विकास का जो तीन वर्ष की आयु में जो भाग विकसित हो जाता है वह है जो कि वन अपॉइंट टू भाग विकसित हो जाता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शैशव अवस्था में शिशु होता है, ए है संवेगात्मक दृष्टि से दृढ़, बी है आत्मकेंद्रित, सी है सामाजिक, डी है संवेगात्मक रूप से अस्थिर। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शैशवावस्था में शिशु किस प्रकार से होता है, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं शैशवावस्था में शिशु आत्मकेंद्रित होता है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सफल एवं प्रभावी शिक्षण के लिए आवश्यक है, ए है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का ज्ञान, बी है अपने वेतन का ज्ञान, सी है सहकर्मी की योग्यताओं का ज्ञान, डी है उपरोक्त सभी का ज्ञान। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सफल एवं प्रभावी शिक्षण के लिए क्या आवश्यक होगा, इस प्रकार के क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं सफल एवं प्रभावी शिक्षण के लिए जो सबसे ज्यादा आवश्यक होगा वह है कि व्यक्तिगत विभिन्नता का ज्ञान होना आवश्यक होगा शिक्षक के लिए। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्तिगत विभिन्नताएं निहित होती हैं, ए है वृद्धि, बी है विकसित, सी है परिपक्वता, डी है से। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्तिगत विभिन्नताएं निहित किसमें होती हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं जो व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती है वह होती है कि वृद्धि, विकास, परिपक्वता, इन तीनों में निहित होती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, बालक का किस वर्ष तक की आयु तक मस्तिष्क विकसित होकर लगभग पूर्ण आकार प्राप्त कर लेता है? ए है पांच वर्ष तक, बी है छह वर्ष तक, सी है सात वर्ष तक, डी है आठ वर्ष तक। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक का किस वर्ष तक की आयु तक मस्तिष्क विकसित लगभग पूर्ण हो जाता है या आकार पूर्ण प्राप्त कर लेता है। इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जिसके हम बात करते हैं बालक का जो विकास होता है या बालक के मस्तिष्क का जो विकास होता है वो लगभग हो जाता है हमारी छह वर्ष की आयु तक लगभग पूर्ण आकार प्राप्त कर लेता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि, माफ कीजिए, मूर्त बुद्धि है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ए यांत्रिक बुद्धि, बी है गत्यात्मक बुद्धि, सी है ए व बी दोनों, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि मूर्त बुद्धि है, यह मूर्त मूर्त बुद्धि किस प्रकार की है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जिसकी हम बात करते हैं मूर्त बुद्धि गत्यात्मक यांत्रिक दोनों होगी, तो यहाँ पे आंसर हमारा करेक्ट होना चाहिए ए व बी दोनों, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा का अधिकार का संबंध किस आयु वर्ग के बच्चों से है? ए है जीरो से पांच वर्ष, बी है छह से ग्यारह वर्ष, सी है छह से चौदह वर्ष, डी है चौदह वर्ष से अठारह वर्ष। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम संबंध किस आयु वर्ग के बच्चों से है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि हम राइट टू एजुकेशन में जब बात करती हैं, राइट टू एजुकेशन में कहा गया कि छह वर्ष से चौदह वर्ष की शिक्षा का अधिकार संबंध आयु वर्ग के बच्चों से है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कोल ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल किस अवस्था को कहा है? ए शैशवावस्था, बी ए बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी ए प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि कोल ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल किस अवस्था को कहा गया है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है अनोखा काल या संवेगात्मक की विकास का अनोखा काल कहा जाता है वह है बाल्यावस्था, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को शेयर करते रहें, लाइक करते रहें, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षक के पास अधिगम के जितने भी साधन उपलब्ध हैं उनमें प्रेरणा संभवतः सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, यह कथन है। ए है थॉर्नडाइक का, बी है स्टीफेंस का, सी है स्किनर का, डी है मैस्लो का। तो ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षक के पास अधिगम के जितने भी साधन उपलब्ध हैं उनमें प्रेरणा संभवतः अधिक या सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, यह कथन किसने दिया है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है यह कथन स्टीफेंस के द्वारा दिया गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम है। ए ज्ञानार्जन, बी है जीवन की आधारभूत प्रक्रिया, सी है आवश्यकताओं की संतुष्टि, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करते हैं अधिगम है जो कि जीवन की आधारभूत प्रक्रिया है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से अधिगम की विशेषता नहीं है। ए है अधिगम सार्वभौमिक होता है, बी है अधिगम चेतन अचेतन अनुभवों पर आधारित होता है, बी है अधिगम जीव को संतुष्ट प्रदान करता है, डी है अधिगम में लक्ष्य प्राप्ति की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम या निम्नलिखित में से अधिगम की विशेषता क्या है, नहीं है, क्या नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जैसे कि ऑप्शन में यहाँ पे तीन पॉजिटिव में होंगे और एक नेगेटिव होगा, वही हमारा यहाँ पे आंसर होगा। और यहाँ इस प्रकार के क्वेश्चन CTET में भी पूछे जाते हैं, तो पहले क्वेश्चन को बी बी केयरफुली पढ़ना है कि क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है और उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ आंसर देना है। तो जैसे कि बात करती है कि अधिगम में विशेषता जो होती है उस पहले उसकी बात करेंगे। तो अधिगम में जो विशेषता होगी, अधिगम सार्वभौमिक होता है और अधिगम चेतन व अचेतन अनुभव पर आधारित होता है। अधिगम जीव को संतुष्टि प्रदान करता है। ये तो हमारी पॉजिटिव बात होगी। जो अधिगम नहीं होता है वो अधिगम में लक्ष्य प्राप्ति की आवश्यकता नहीं होती है। ऐसा नहीं है अधिगम में लक्ष्य प्राप्ति होता है। तो हमारा डी में दिया गया है अधिगम में लक्ष्य प्राप्ति की आवश्यकता नहीं होती है, तो यही हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अधिक व्यापक है? ए है वृद्धि, बी है विकास, सी है परिपक्वता, डी है आयु में बढ़ोतरी। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है जो कि अधिक व्यापक है या बड़ा है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो बात करती है जो अधिक शब्द जो व्यापक है या बड़ा है उसकी हम बात करेंगे वो है परिपक्वता, क्योंकि बच्चे यहाँ पे बहुत सारी चीजें सीखता है, बहुत सारी बहुत सारी चीजें यहाँ पे जानता है, तो परिपक्वता सबसे व्यापक शब्द होगा। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, डॉक्टर ब्लूम के अनुसार मूल्यांकन प्रक्रिया का संबंध होता है। ए है सीखने के अनुभवों से, बी है मूल्यांकन के साधनों से, सी है शिक्षण उद्देश्यों से, डी है उपरोक्त सभी से। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि डॉक्टर ब्लूम के अनुसार मूल्यांकन प्रक्रिया का संबंध किससे है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे बात करती है डॉक्टर ब्लूम के अनुसार जो मूल्यांकन प्रक्रिया का संबंध होता है वो सीखने के अनुभव से होता है, मूल्यांकन के साधनों से होता है और शिक्षण उद्देश्य से होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा उपरोक्त सभी से, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण का मुख्य केंद्र बिंदु होता है। ए है पाठ्य विषय वस्तु, बी है विद्यार्थी, सी है शिक्षक, डी है मूल्यांकन। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण का मुख्य केंद्र बिंदु क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं जो शिक्षण का मुख्य केंद्र बिंदु होता है वह है कि विद्यार्थी, क्योंकि बच्चे को हमें सिखाना होता है और बच्चे के अकॉर्डिंग ही या रुचि, उसके रुचि को अकॉर्डिंग हमें शिक्षण प्रक्रिया या अध्यापन क्रिया करनी होती है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी आंसर हो जाएगा विद्यार्थी, टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण से संबंधित नहीं है? ए है शिक्षण सुनियोजित होता है, बी है शिक्षण लक्ष्य केंद्रित होता है, सी है शिक्षण निवेश है, डी है शिक्षण प्रेरणादायक है। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण से संबंधित नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। वही क्वेश्चन सीटेट में इस प्रकार के क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं। पहले क्वेश्चन को बेक के ऊपर पढ़ेंगे, फिर उसके बाद उसका आंसर हम देंगे। जैसे कि यहाँ पे तीन पॉजिटिव में ऑप्शन होंगे और एक नेगेटिव में होगा, तो वही आपका आंसर हो जाएगा। तो पहले बात करेंगे जो चीजें होती हैं, जैसे कि कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण की यह संबंधित है। तो जैसे कि बात करेंगे यहाँ पे शिक्षण सुनियोजित होना चाहिए, शिक्षण लक्ष्य केंद्रित होना चाहिए, शिक्षण प्रेरणादायक होना चाहिए, और यहाँ पे शिक्षण निवेश है यह नहीं होना चाहिए। तो यही हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी, शिक्षण निवेश है। शिक्षण यहाँ पे निवेश नहीं होता है, शिक्षण से यहाँ से बच्चों को सिखाया जाता है, यहाँ पे कोई इन्वेस्ट नहीं, नहीं करते यहाँ पे। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, पहले ऑप्शन क्वेश्चन पढ़ेंगे फिर उसके बाद में ऑप्शन देखेंगे। एक बालक अपने खिलौने को तोड़ता तोड़ देता है और उसके विभिन्न भागों को देखने के लिए उन्हें अलग अलग कर देता है। ऐसी स्थिति में अभिभावक को चाहिए कि वे ये बालक को खिलौने ये बालक को खिलौने खेलने के लिए दें, बी ये बालक को समझाए कि खिलौने तोड़े नहीं, साथ ही उस पर न, भी नजर रखें, सी है उसे ऐसे खिलौने खेलने के लिए दें जिनके विभिन्न अंग अलग हो सकते हैं और जोड़े जा सकते हैं, डी है बालक को जिज्ञासा या जिज्ञासु स्वभाव से प्रोत्साहित करें और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचित करें। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा, जा रहा है कि एक बालक है और वह अपने खिलौनों को तोड़ देता है या तोड़ देता है, जो कि उनके विभिन्न भागों को फिर देखता है और उन्हें अलग अलग कर देता है, और ऐसी स्थिति में अभिभावक या पेरेंट्स को क्या करना चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि अगर बच्चा इस प्रकार की क्रिया कर रहा है तो बच्चा कैसा है, जिज्ञासु है और वो देखना चाह रहा है कि इस खिलौने के अंदर किस प्रकार के पार्ट लगे हुए हैं और वो चीजें जानना चाहता है कि ये खिलौना जो क्रिया कर रहा है, ये एक्टिविटी कर रहा है, वो किस प्रकार से कर रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे हम हमारा आंसर होना चाहिए कि बच्चे को या बालक को जिज्ञासु स्वभाव से प्रोत्साहित करें और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचित करें। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष प्रक्रिया में मूल्यांकन कार्य में निहित होना चाहिए। ए विश्वसनीयता, बी है वैधता, सी है ए व बी दोनों, डी है प्रासंगिकता। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा कक्ष प्रक्रिया में मूल्यांकन कार्य निहित किस प्रकार से होना चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं कक्षा कक्ष प्रक्रिया में मूल्यांकन होना चाहिए, निहित होना चाहिए, वो होना चाहिए कि विश्वसनीयता और वैधता। तो आंसर करेक्ट होगा इसका होने वाला है ए एवं बी दोनों। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक को सहायता करता है। ए बच्चे के समाजीकरण को समझने में, बी है बच्चे को क्यों पढ़ना चाहिए या पढ़ाना चाहिए यह औचित्य समझने में, सी है बच्चों को विभिन्न अधिगम शैलियों को पोषित करने में, डी है बच्चे की पारिवारिक पृष्ठभूमि समझने में। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बच्चों के विकास के सिद्धांत को समझना चाहिए शिक्षक या समझना शिक्षक को किस प्रकार से सहायता करता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक के लिए इस प्रकार से सहायता करता है कि बच्चों को विभिन्न अधिगम शैलियां पोषित करने में सहायता करेगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। वीडियो को लाइक करते रहे, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। जैसा वीडियो को शेयर करें। क्वेश्चन देखेंगे, मनोवैज्ञानिक फ्रायड के अनुसार इदम का आधार किसे मानेंगे? ए भय को, बी सुख को, सी ए निराशा को, डी ए कल्पना को। तो क्वेश्चन पूछा गया कि मनोवैज्ञानिक फ्रायड के अनुसार इदम का आधार किसे माना जाएगा या किसे मानेंगे, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो जब बात करते हैं फ्रायड के अनुसार इदम हैम की बात की जाती है या इदम का आधार जो माना जाएगा वो होगा हमारा सुख को माना जाएगा। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक बाधक नहीं है? ए है एक की एक अधिकारी उपागम, बी ए कठोर आदतें, सी ए परंपरावादी दृष्टिकोण, डी ए अनुक्रिया में स्वतंत्रता। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा गया कि सृजनात्मक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक बाधक नहीं होगा, बाधक नहीं होगा, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो जैसे हम बाधक क्वेश्चन की बात करते हैं, जो बाधक नहीं होगा वो होगा हमारा अनुक्रिया में स्वतंत्रता देना, क्योंकि जो बच्चे सृजनात्मक होते हैं या चीजों का पुरानी वस्तुओं से या उनका नवीन वस्तुओं में निर्माण करते हैं, वो बच्चे सृजनात्मक बच्चे कहलाते हैं या क्रिएटिव बच्चे कहलाते हैं। तो यहाँ पे अनुक्रिया में उन्हें स्वतंत्रता देंगे तभी बच्चे ऐसी प्रक्रिया कर पाएंगे। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी, अनुक्रिया में स्वतंत्रता देना। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। पियाजे के मतानुसार संज्ञानात्मक विकास का प्रथम चरण है। ए है पूर्व सक्रियात्मक स्तर, बी है अंत प्रत्यात्मक, माफ कीजिए अंत प्रज्ञात्मक स्तर, सी है संवेदी गतिशील स्तर, डी है मूर्त सक्रिय स्तर। तो क्वेश्चन पूछा गया कि पियाजे के अनुसार या मतानुसार संज्ञानात्मक विकास का प्रथम चरण क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं पियाजे जी ने जो कि संज्ञानात्मक विकास का प्रथम चरण दिया है वह है कि संवेदी गतिशील का स्तर। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। बुद्धि है किंतु इसका विकास वातावरण में, ए अर्जित, बी है सामाजिक, सी है व्यक्तिगत, डी है जन्मजात। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बुद्धि किस प्रकार है किंतु इसका जो विकास होता है वो वातावरण में होता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जिसकी हम बात करते हैं बुद्धि है जन्मजात होती है और इसका जो विकास होता है वो वातावरण के अनुसार होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अनुभाविक की अधिगम की प्रकृति को निर्धारित या निर्धारण करने वाले कारक हैं। ए करके सीखना, बी है दैनिक अनुभव, सी है सामाजिक समूह प्रतिक्रियाएं, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अनुभाविक की अधिगम की प्रकृति को निर्धारण करना या करने वाले जो कारक हैं वो क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके हमें बात करती है अनुभाविक की जो अधिगम की प्रकृति को निर्धारण करने वाले जो कारक हैं वो है करके सीखना, दैनिक अनुभव, सामाजिक समूह प्रक्रियाएं। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा उपरोक्त सभी। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थियों को अभिप्रेरणा प्रदान करने हेतु उत्तम उपाय है। ए है दंड देना, बी है मिठाई का प्रलोभन, सी है नवचारों का प्रयोग, डी है घर पर शिकायत करने का भय।
तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थियों को अभिप्रेरणा प्रदान करने हेतु उत्तम उपाय क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि हम बात करते हैं प्राथमिक कक्षा में जो विद्यार्थियों को अभिप्रेरणा प्राप्त करने के लिए या प्रेरणा देने के लिए, प्रदान करने के लिए नव विचारों का या नव विचारों का प्रयोग करना सबसे उचित होगा, उत्तम उपाय होगा। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला ऑप्शन देखेंगे, वीडियो ज्यादा शेयर करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, लिखित परीक्षा का मुख्य उद्देश्य है, ए है लेखन क्षमता की जांच करना, बी है लेखन की अशुद्धियों की जांच करना, सी है लिखित अभिव्यक्ति व समझ की जांच करना, डी है सुंदर शैली की जांच करना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि लिखित परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जिसकी बात करते हैं, जब लिखित परीक्षा की बात होती है तो यहाँ पे लिखित अभिव्यक्ति व समझ की जांच करना होता है। इससे क्या है कि जो भी लिखित होता है उससे क्या विचार व्यक्त किए जाते हैं और अपने विचारों को प्रदान किया जाता है। तो यहाँ पे लिखित परीक्षा का मुख्य उद्देश्य होगा वो लिखित अभिव्यक्ति व समझ की जांच करना होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला ऑप्शन देखेंगे, फ्रायड का व्यक्तिगत संबंधी सिद्धांत संगठित रूप है। ए शारीरिक विकास की अवस्थाओं का, बी है मानसिक विकास की अवस्थाओं का, सी है लैंगिक विकास की अवस्थाओं का, डी है मनोलैंगिक विकास की अवस्थाओं का। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि फ्रायड का व्यक्तित्व संबंधी सिद्धांत संगठित रूप है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके पे बात करती है, यहाँ पे मनोलैंगिक विकास की अवस्थाओं का फ्रायड का व्यक्तित्व संबंधी विकास का संगठित सिद्धांत है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। दोस्तों सेशन हमारा यही समाप्त होता है। वीडियो को जैसा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। दोस्तों एक महत्वपूर्ण सूचना यह भी है कि हमने वीडियो डालने का टाइम चेंज कर दिया है, साढ़े सात बजे का टाइम कर दिया है। तो आपको बाल विकास शिक्षा शास्त्री या CDP की वीडियो करेक्ट साढ़े सात बजे आपको मिल जाएगी या सात बजे तीस मिनट पर आपको मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।